अगर आप ऐसे करियर आप्शन की तलाश में हैं जो आपको एक सीट पर चिपक कर घंटों कम्प्यूटर में आखे गड़ाई रखने को मजबूर ना करें, बलकि दूर तक पहले समंदर की सैर कराई, अच्छी अर्णिक का आप्शन भी दे और ट्रावल करने के आपके शौक क पूरा करने में भी मददगार साबित हो, तो आपको मर्चंट नेवी के बारे में जरूर से सोचना चाहिए, क्योंकि ये जौब आपके ऐसे परपस को पूरा कर सकती है, अब अगर आप ये नहीं जानते हैं कि मर्चंट नेवी क्या है, तो आपको बता देते हैं कि ये एक non-military service होती है, जो country की commercial shipping का हिस्सा होती है, और इसका सबसे main काम सामान को एक जगे से दूसरी जगे, यानि एक देश से दूसरे देश और इस तरीके से पूरी दुनिया में ट्रांसपोर्ट करना होता है, ये world economy का इतना important हिस्सा है कि 90% से भी जाधा सामान, मर्चंट नेवी के ships के जरीए ही पूरी दुनिया में ट्रांसपोर्ट होता है, ऐसे में इसकी importance और इस job की reputation भी काफी अच्छी होती है, और merchant navy में कौन से departments होते हैं, कौन सी ranks होती है, ऐसी सारी जानकारियां आपने merchant navy पर बने last वीडियो में ले ही ली होगी, लेकिन अगर आपने अभी तक व बात करें तो इसमें आप जानने वाले हैं कि merchant navy की different post जैसे की officer और ratings की post के लिए apply करने के लिए, और join करने के लिए आपको कौन सा procedure follow करने की जरूरत होगी, इसके लिए क्या criteria होता है, कौन से courses करने होते हैं, इसके लिए best institute कौन से है, salary package कैसा होता है, ऐसी सभी जरूरी जानक education के base पर आप merchant navy को cadet या engineer के तौर पर join कर सकते हैं, और ratings के तौर पर भी, यानि अप class 10 से graduation level तक की education के बाद particular course करके इस profession में आ सकते हैं, merchant navy join करने से पहले आप में इन सारी skills का होना भी जरूरी होगा, जैसे की leadership skills, communication skills, critical thinking, teamwork, self-control और patience यानि की बहुत सारा धैरियत, और अब आ step by step, पहला step, सबसे पहले अपने लिए suitable job profile को choose करे, merchant navy में दो main job profiles होती हैं, जो है deck cadet और engineer, अब अगर आप deck cadet यानि navigating officer की रूप में join करने की सोच रहे हैं, तो आपकी major responsibility navigate करना, ships, cargos और tanks को maintain करना, और सभी safety equipments को handle करने की होगी, जबकि engineer के तौर पर join करने पर आप engines, boilers, generators क running और maintenance के लिए responsible होंगे, इसकी बीस पर अपना job profile आप decide कर सकते हैं, दूसरा step, basic criteria को जानिए, merchant navy को male और female दोनों candidates join कर सकते हैं, हालांकि female candidates का ratio बहुत ही कम है, joining time पर candidates का unmarried होना जरूरी है, joining time पर candidates की age कम से कम 17 साल होनी चाहिए, और application time पर age 22 साल से जादा नहीं होनी चाहिए तीसरा step, educational qualification के बारे में पता लगाईए, deck, credit और engineer दोनों ही job profiles के लिए ये जरूरी है कि candidate ने 10 plus 2 class PCMC clear की हो, जिसमें minimum 60% score हो और English language में minimum 50% score हो, इसके अलावा deck, credit बनने के लिए आपको B.Sc Marine या B.Sc Nautical Science में graduation करनी होगी, अब आप चाहे तो diploma in Nautical Science और उसके बाद B.Sc Nautical Science भ वहीं engineer बनने के लिए इन में से किसी एक में bachelor degree लेनी होगी, marine engineering, mechanical engineering, civil engineering, petroleum engineering, naval architecture and offshore engineering, harbor and ocean engineering और electrical and electronics engineering, deck, cadet और engineer के अलावा merchant navy में ratings के तौर पर भी joining ली जा सकती है, जिसके लिए आपका minimum 10th या 12th class pass होना जरूरी होगा, जिसके बाद आपको 6 महिने की duration का pre-CGP rating course complete करना होगा, चौथा step, cadet और engineer job profiles के लिए आपको IMU-CET यानी Indian Maritime University Common Entrance Test को clear करना होगा, जिसके बाद आप IMU-affiliated college में admission के लिए eligible हो जाएंगे, और अगर आप government college में admission चाहते हैं, तो ये आपके GEE score पर depend करेगा, इसलिए eligible होने के लिए आपको GEE men's और advanced दोनों clear करने होगे, इसके बाद आपको interview clear करना होगा, पाँचवे step के बाद करें तो medical fitness test को भी आपको clear करना होगा, इसमें आपका clear eye vision होना चाहिए, color blindness नहीं होनी चाहिए, और आपके पास fitness certificate होना भी जरूरी होगा, छटा step, training complete कीजिए, बैचिलर डिगरी complete करने के बाद आपको एक साल की pre-C training भी complete करनी होगी, जिसके बाद cadet profile के लिए आपको ships पर काम करते हुए 18 महिने की training भी पूरी करनी होगी, जबकि इंजिनियर्स को 6 मन्त की यानि की 6 महिने की on ship training करनी होगी, साथवा step, competency exams के लिए apply करे, training के बाद cadet profile candidate government of India की competency exams में apply कर सकते हैं, और third officer के तौर पर joining पास सकते हैं, जबकि engineer candidates डिरेक्टरे जनरल अफ शिपिंग द्वारा conduct किये जाने वाले competency exams को clear करके, fourth engineer के तौर पर joining ले सकते हैं, इसके बाद experience और other competency exam clear करते हुए आप अपने career में higher ranks तक पहुँच सकते हैं, आठवा step है further education लीजिए, हालांकि entry level position के लिए आपको bachelor degree या diploma काफी होता है, लेकिन master degree complete करके आप higher salary तक पहुँच सकते हैं, इसलिए इस बारे में ज़रूर से सोचिए, और अब आपको बता देते हैं इंडिया की top colleges के नाम जहां से आप ये courses कर सकते हैं, IMU Campus Kochin, IMU Campus Mumbai, Tolani Maritime Institute Pune, Applied Research International Delhi, International Maritime Institute Greater Noida, Samudra Institute Maritime Studies Mumbai, The Great Eastern Institute of Maritime Studies Mumbai, CV Ramon College of Engineering यानि की CVRCE Bhuvaneswar, Kochin Shipyard Limited Kochi और Oceanic Maritime Institute यानि की OMI Dehradun, इन courses के according fees 1,50,000 से 6,00,000 रुपे तक हो सकती है, वही private colleges में ये fees 3,00,000 से 20,00,000 रुपे तक हो सकती है, आपके लिए वैसे अच्छी खबर ये भी है कि Merchant Navy में आप sponsorship भी पास सकते हैं, ये sponsorship थोड़ी different जरूर होगी क्योंकि ऐसी बहुत सी shipping companies है जो interested students को sponsorship offer करती है, जो courses के लिए offer की जाती है, इसमें shipping company के साथ contract sign करना होता है, जिसके बदले में वो company आपके course के लिए pay करती है, और आपकी training और job की assurity वो company देती है, कुछ companies अपने खुद के courses भी conduct करती हैं, जिनने join करने पर guarantee job placement offer किया जाता है, लेकिन दोस्तों, इस तरह की sponsorship company के बारे में पूरी जानकारी लेने के बाद ही sure होने के बाद ही लेनी चाहिए, और अब salary के बारे में जाने तो deck department में rank wise मिलने वाली पर month salary कुछ ऐसी होती है, वही engine department में ये salary कुछ इस तरीके से होती है, इंजिन कैड़ेट 30,000 रुपे पर month, फोर्थ इंजिनियर 1,20,000 पर month, थर्ड इंजिनियर 1,60,000 से 2,00,000 पर month, सेकेंड इंजिनियर 3,00,000 पर month, चीफ इंजिनियर 8,10,000 पर month, और एलेक्ट्रिकल ऑफिसर 2,00,000 पर month, वही ratings और catering crew positions पर भले ही शुरुआती salary कम हो, लेकिन एक time के बाद ये salary amount 75,000 से 1,25,000 पर month तक भी पहुँच जाता है, इस salary में company और experience के base फर काफी variation मिलता है, और ये salary amount कई reputed companies में बहुत सादा high भी होता है, तो दोस्तों, इस तरहे इस process को follow करके और इस वीडियो में बताए गए सभी major points को ध्यान में रख करके, best career options में शामिल करना चाहिए या नहीं, लेकिन आपके most favorite YouTube channels में आप हमें जरूर से शामिल रखिएगा, और इसी तरह हमारे साथ बने रहिएगा, और वीडियो आपको पसंद आया हो, तो like करके आप इसे share तो करेंगे ही, और comment box में लिख करके भी आप हमारी पूरी टीम की तारिफ में जो कहना चाहते हैं, जरूर कहिए, क्योंकि आपके comments होते हैं हमारे लिए real motivation, हमें और आगे इस type के topics पर काम करने के लिए inspire करने के लिए, तो अपने सवाल हमें भीशते रहे, बाकी नए लोगों से request है कि अगर आपने आज ही हमें join किया है और हमेशा ऐसी जानकारिया आपको समय समय पर मिलते रहे, तो quick support चैनल को subscribe करके bell icon को press कर दीजिए ताकि कोई भी notification आप कभी भी मिसना करे, रूबी आपसे अभी के लिए कहेगी धन्यवाद, मिलेंगे बहुत जल्दी ही और ऐसी जानकारियों के साथ, तब तक के लिए जुड़े रहे, quick support के साथ.